गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। JAC board term one exam को लेकर के एक बड़ी न्यूज है प्यारे बच्चों। इस न्यूज में क्या बताया गया है कि आपका बोर्ड एग्जाम को कैंसिल कर दिया जाएगा। क्या सच में आपका बोर्ड एग्जाम को कैंसिल कर दिया जाएगा? और आपका बोर्ड एग्जाम कैंसिल किया जाता है तो किस प्रकार से आपका रिजल्ट को तैयार किया जाएगा, सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो क्या है सच्चाई, वीडियो को अंत तक देखना है और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना यार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के न्यूज को। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्यारे बच्चों, स्कूल के राज्य के स्कूलों में बंद हो सकती है ऑफलाइन पढ़ाई। जैसा कि आप सभी को मालूम है प्यारे बच्चों, अभी आप सभी का ऑफलाइन क्लास चल रहा है, मतलब स्कूल जाके पढ़ रहे हैं, ये बंद हो सकता है क्योंकि मैं पहले भी बता रहा था आपको कि ओमिक्रॉन वायरस आ रहा है, जिसकी वजह से आपका ऑफलाइन क्लास यानी कि स्कूल बंद हो सकता है प्यारे बच्चों। इस पर निर्णय एक सप्ताह के अंदर लिया जाएगा। देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, राज्य के सरकारी और निजी स्कूलों में फिर से ऑनलाइन ऑफलाइन पढ़ाई बंद होगी। बच्चों को ऑनलाइन क्लास और डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराया जाएगा। कोरोना के तेजी बढ़ते हुए मामले को देखते हुए राज्य सरकार जनवरी के पहले सप्ताह में इस पर निर्णय लेगी। बच्चों देखिए, अभी तक कोई भी ऐसा नहीं हुआ है कि एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया है। यहाँ पे लिखा गया जनवरी के प्रथम सप्ताह में निर्णय लिया जाएगा और सारा कोई बता रहे हैं कि एग्जाम कैंसिल हो गया है। आप लोग गलत फहमी में ना रहें, जब तक कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता कि एग्जाम कैंसिल हो गया है, आप लोग अपना पढ़ाई जारी रखें प्यारे बच्चों। इस मौका में अगर जो पढ़ाई जारी रखते हैं वो बहुत ही अच्छा करेंगे, ये मेरा मानना है। उसके बाद यहाँ पे वर्तमान में छठी से बारहवीं तक के स्कूल के बच्चे के लिए खुले हैं। जो छात्र छात्राएं स्कूल आकर ऑफलाइन पढ़ाना पढ़ाना पढ़ाई करना चाहते हैं वे करते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से कोरोना के लगातार बढ़ते मामले को देखते हुए स्कूलों में कुछ छात्र छात्राओं के लिए बंद किया जाएगा। सरकार मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को देखते हुए दसवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं को स्कूल बुला सकती है और छठी, सातवीं के, आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के छात्र छात्राओं के लिए ऑफलाइन पढ़ाई बंद की जा सकती है। देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि क्लास टेन और क्लास ट्वेल्व का स्कूल अभी खुला रहेगा। क्या रहेगा? स्कूल खुला रहेगा। आप लोग सोच सकते हैं यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, स्कूल खुला रहेगा, एग्जाम कैंसिल नहीं होगा। अगर एग्जाम कैंसिल होता तो स्कूल पहले बंद किया जाता, समझ रहे हो ना बात को। उसके बाद यहाँ पे है कोरोना के मामले के बढ़ते हैं या फिर इस पे इतिहास दसवीं और बारहवीं की ऑफलाइन पढ़ाई भी स्थगित की जा सकती है। वहीं वर्तमान शैक्षणिक सत्र में अब पहली से पांचवी तक के स्कूल खोलने के असर आसर नहीं लग रहे हैं। नौवीं से बारहवीं तक के ऑफलाइन क्लास 6 अगस्त 2021 से शुरू किए गए थे, जबकि छठी से आठवीं तक के ऑफलाइन क्लास 24 सितंबर से चल रहा है बच्चों। ये सब तो आप लोग को मालूम होगा। वहीं पे और लिखा हुआ है, वहीं प्ले स्कूल पहली से पांचवीं तक और नीचे की क्लास ऑफलाइन सत्रह मार्च 2020 से ही बंद है। मतलब जो पहली से पांचवीं तक का जो बंद है बच्चों, सो अभी तक नहीं खोली गई है। उसके बाद है।
2020-21 और 2021-22 के शैक्षणिक सत्र के एक दिन में भी इन्हीं इन बच्चों के लिए ऑफलाइन पढ़ाई स्कूलों में नहीं हो सकी है। ऑनलाइन क्लास के लिए डिजिटल कंटेंट के माध्यम से ही वे बच्चे पढ़ रहे हैं। देखिए क्या होता है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि ऑनलाइन कंटेंट के माध्यम से ही बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन पढ़ कितना रहे हैं वो बच्चे ही जानते हैं, ये मीडिया वाले नहीं जान सकते हैं कि बच्चे वो ऑफलाइन ऑनलाइन में कितना पढ़ रहे हैं, ठीक ना। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, इसी आधार पर पिछले साल अगली क्लास में प्रमोट हुए और स्कूल नहीं खुलने से वे वैसे ही प्रमोट किए गए। तो ये भारत के भविष्य के लिए खतरा है। कुछ बच्चों को अच्छा लगेगा कि हमारे स्कूल खुल रहा है खुल रहा है, लेकिन ये आपके लिए हानि हो सकता है बच्चों। उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर संयम बरकरार। कोरोना के बढ़ते मामले को अब आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर भी संयम नजर आ रहा है, यानी कि लगभग होगा कि नहीं होगा ये संयम से बच्चों, एग्जाम कैंसिल नहीं किया, बार बार मैं सुनिए मेरी बात को। उसके बाद है, अब आठवीं से बारहवीं तक के टर्म की परीक्षा पर संयम नजर आ रहा है। सरकार एहतियात परीक्षाओं के संचालन पर रोक लगा सकती है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने 1 से 15 दिसंबर 2021 के बीच मैट्रिक और इंटरमीडिएट के पहले टर्म की परीक्षा लेने का शेड्यूल जारी किया था, जबकि 10 से 25 जनवरी के बीच आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा लेने पर निर्धारित की गई थी। ये परीक्षाएं ओएमआर सीट पर होनी थी। जैसा कि आप सबको के मालूम है प्यारे, आप सभी का जो बोर्ड एग्जाम के टर्म वन एग्जाम था बच्चों, वो किस पे होने वाला था? ओएमआर सीट में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में होने वाला था बच्चों। लेकिन ये अब ना होने की आसार दिख रहे हैं, मतलब एग्जाम होगा की संभावना नहीं है, लेकिन पढ़ना आप लोग जारी रखिए। उसके बाद है, झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष के ने नहीं होने से अब तक इन परीक्षाओं के संचालन नहीं हो सका है और ना ही निकट भविष्य में इसके कोई आसार की संभावना दिख रहा है बच्चों। अगर अध्यक्ष होता तो आपका वही तक एग्जाम हो सकता था बच्चों। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, अब हम लोग बात करते हैं अगर आपका बोर्ड एग्जाम कैंसिल होता है तो किस प्रकार से आपका रिजल्ट तैयार होगा। मंथली असाइनमेंट बनेगा रिजल्ट का आधार। कोरोना की वजह से अगर आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षाएं एक कैंसिल कर दी जाती है, यानी कि तो किस प्रकार से रिजल्ट तैयार किया जाएगा। मैट्रिक इंटरमीडिएट का दूसरा टर्म एक मई से पंद्रह मई के बीच होना है, जबकि आठवीं नौवीं के लिए दस से पच्चीस जून के बीच होना है। ये परीक्षा लिखित होगी। अगर कोरोना के कारण यह परीक्षा प्रभावित होती है तो सितंबर 2021 से <clears throat> स्कूल में नौवीं के और बारहवीं की क्लास से चल रही मंथली असाइनमेंट के आधार पर रिजल्ट तैयार किया जाएगा। बहुत बड़ी बात है प्यारे बच्चों, यहाँ पे अगर आपका टर्म टू कैंसिल भी हो जाता है, पहले टर्म का अगर एग्जाम कैंसिल होता है तो कुछ प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, टर्म टू के आधार पर आपका रिजल्ट बना दिया जाएगा। अगर टर्म टू भी कैंसिल हो जाता है प्यारे बच्चों, टर्म टू भी अगर कैंसिल हो जाता है तो आपका जो मंथली असाइनमेंट हो रहा था उसी के आधार पर आपका रिजल्ट तैयार किया जा सकता है। लेकिन ये सिर्फ पेपर वालों का एक थेसरलॉजी है, अभी तक कोई पता नहीं है कि एग्जाम कैंसिल हुआ है कि नहीं हुआ है।
आप लोग पढ़ाई अपना जारी रखिए जब तक कि ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाता है। तो जैसे ही कोई न्यूज आती है सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से बताई जाएगी। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना यार। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।